मेरा नाम एक्ष है और मैं आज बात करने वाला हूँ कि कैसे फ्लिप कार्ड से आप कैस और डिलिवरी कोई भी प्रोड़क्ट को ओर्डर कर सकते हैं तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम अपने फ्लिप कार्ड अप्लिकेशन को ओपिंग कर लेंगे और यहां सर्ट बार में हम यहां पर टाइप करेंगे जो भी प्रोड़क्ट आपको ओर्डर करना है उसके बाद फिर जो भी प्रोड़क्ट आपको यहां पर दिखे जो भी आपको ओर्डर करना है उसको यहां पर स्लेक्ट कर लेना है जैसे मैं इस प्रोड़क्ट को मुझ जएक से देख लें क्या वो product सही या फिर नहीं सही है आप यहां पर देख सकते हैं इस product का जो rating है वह 4.6 है और लोगों ने यहां पर आकर की review किया है वह काफी अच्छा review दिया है यहां पर तो चलिया हमें इसको order करते हैं यहां हमें by now पर click कर लेना हुँ, just riblam. या पर जिस हमें सब्सक्राइब करने मुंछाना है इस प्रॉड़क्ट को मंगाना है, वहां का यहीं पर change your address कर ले ना, यहां पर add । får यहां पर यह रिंधर यह पर लेना है, उसके बाद जहां जिस भी area में आप रहते हैं वहां का pink code आपको डालना होगा उसके बाद जिस भी state में आप रहते हैं उस state आपको डालना होगा वह state यहां पर डालना होगा उसके बाद फिर जिस city में आप रहते हैं वो city यहां पर जो mention करना है वो आपको mention करना होगा उसके बाद फिर यहाँ पे आपका actual address डालना होगा जैसे कि जिस भी colony में रहते हैं house number, building number, building name जो भी आपको है वो चीज यहाँ पे आपको डालना होगा और वहाँ पे आपको street address डालना होगा जो की as a landmark जो भी shop, mall या फिर जो भी चीज आपकी यहाँ पे famous हैं वो चीज यहाँ पे आपको यह चीज यहाँ पे डालना पड़ेगा उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे दो टाइप का address दिख रहा है address type यहाँ पे दिख रहा है home and work अगर आप अपने घर का address डालना होगा अगर आप अपने ओफिस यहाँ पे काम करते हैं तो आपको work select करना होगा उसके बाद आपको यहाँ पे save address पे click कर लेना है उसके बाद फिर हम back हो जाएँगे यहाँ पे जो भी address यहाँ पे select कर लेंगे हम और delivery here पर click कर देंगे उसके बाद बाकी आता है यहाँ पर continue यहाँ पर click कर लेंगे यहाँ बाद यहाँ पर payment का option यहाँ पर बहुत सारे आ रहे हैं आप UPI के थुरू भी payment कर सकते हैं credit card और debit card ATM के थुरू payment कर सकते हैं net banking के भी थुरू payment कर सकते हैं लेकिन हमें यहाँ पर cash on delivery order करना है तो दीखिए यहाँ पर click कर लेना है और यहाँ पर place order पर click करना है फिर हमें यहाँ पे confirmation के लिए हमें यहाँ पे कुछ capture code लिया जाते हैं फिर हमें उसे यहाँ पे type करना है और यहाँ पे confirm order पे click कर लेना है जैसे confirm order पे click करेंगे आपका जो है order वो place हो जाएगा अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आयो तो वीडियो को हमारे like करें और हमारे चैनल को subscribe करें और bell notification को press कर दें ताकि हमारी आने वाली next वीडियो का update आपको तुरंते मिल जाए subscribe now and press the bell icon never miss an update